हे दोस्तों मैं आपका टॉप डिपोर्टर में स्वागत करता हूँ हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं MCC की वेर साइट में एक नया नोटिफिकेशन आया है जो मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ सबसे पहले आपको official website mcc.nic.in में जिसी के आप यहाँ देख सकते हैं news event की नीचे एक notice आया है extension of last date of reporting for round 2 तो यह notification में क्या लिखा है वो मैं आपको बता देता हूँ तो सबसे पहले आप देख लिजे 8 अगस 2018 तो चलिए देखते हैं इस notification में क्या लिखा है यानि जो last date था reporting का वो extend की गई है last date अब जो है वो है 9 अगस 2018 चारवे से पहले यानि आज शाम चारवे से पहले आपको reporting करना है जिनका भी reporting नहीं हुआ है वो reporting करा लिजे आज शाम चारवे से पहले नहीं तो आपको वो सीट जो है वो cancel हो जाएगा और आपको जो refundable deposit था वो भी आपको नहीं मिलेगा जो आपने starting में restrictions है पहले करवाया था अगर आपको college join नहीं करना है अगर आपको ऐसा college मिला है जो आपको पसंद नहीं है और आप उसमें join नहीं करना चाहते तो आपको reporting करने की कोई आवसकता नहीं है और अगर आप join नहीं किया है और आप join करना चाहते हैं तो आज शाम चारवे से पहले आप जरूर join कर लिजे क्योंकि उसके बाद आपका seat cancel हो जाएगा और जो seat जो है वो आप claim नहीं कर पाएंगे और आपको seat वहाँ वापस नहीं मिल सकता तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें नीचे comment कर बता दीजे साथ ही ये वीडियो आप अपने दोस्त के साथ भी share कीजिए ताकि आपके साथ वह भी update रहे ऐसे वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe करना ना भूले साथ ही notification का bell दबा दीजिए ताकि ऐसे वीडियो के updates आपको मिलती रहे धन्यवाद